ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका कार्यक्रम किसान की बात। मैं हूं नीलम और मेरे साथ हैं
मैं हूं अश्वनी।
अश्वनी, और हम करते हैं स्वागत आप सबका। अच्छा अश्वनी, कोई भी परंपरा कैसे बनती होगी?
जी। हाँ, परंपरा हमारा क्योंकि देश बहुत पुराना है, सांस्कृतिक देश है और परंपरा तभी बनती है जब हम कोई नया विचार समाज में लेकर आते हैं।
हम्म, जो परंपरा है बहुत सारे तजुर्बे के बाद, अनुभव के बाद, बहुत सारे मानकों पर परखे जाने के बाद, बहुत सारे अनुसंधान के बाद बनती है परंपरा।
जी।
इसलिए बहुत ज़रूरी है कि परंपरा में जो अच्छा है उसे आगे बढ़ाया जाए, सहेजा जाए, संवारा जाए, नई पीढ़ी को सौंपा जाए। और श्री अन्न जो हमारे हैं वो हमारी परंपरा का हिस्सा है। भारत जितना प्राचीन है, सांस्कृतिक रूप से जितना आ, कहते हैं ना रिच देश है हमारा, वैसी ही हमारी परंपराएं हैं।
हाँ।
बहुत कुछ है इसमें जो सहेजने लायक है। श्री अन्न जो हमारी परंपरा है, हम जानते हैं कि वो हम सब के लिए, मिट्टी के लिए, पर्यावरण के लिए, जीव जंतु के लिए, हम सब के पोषण के लिए बहुत बहुत जरूरी है।
हाँ। बिल्कुल किसान मित्रों, आप हमारा इशारा समझ ही गए हैं और आप कार्यक्रम किसान की बात में जुड़ चुके हैं। और जैसा कि नीलम जी ने कहा, आज का हमारा विषय श्री अन्न से ही जुड़ा हुआ है और परंपरा इसी से बनती है। इतने विस्तार में नीलम जी ने बताया कि नए विचार को जब बहुत सारे स्तरों पर परखा जाता है, जांचा जाता है और उससे पता लगता है कि हमारे समाज और देश पर उसका कितना सकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है, तो वही परंपरा आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी आपकी और हमारे जैसे युवाओं की ही बनती है। तो देर नहीं करते नीलम जी, अपने किसान मित्रों को बता देते हैं हमारा आज का विषय है श्री अन्न ज्वार का प्रसंस्करण और इसका मानव पोषण में महत्व।
महत्व जी, और जो हमारे साथ विशेषज्ञ हैं जो हमें बताएंगे कि श्री अन्न ज्वार का मानव पोषण में या सबके पोषण में क्या महत्व है, प्रसंस्करण करके क्या फायदे हैं उसके, हमें भी क्या फायदे हैं और सबको क्या फायदे हैं, रोजगार की क्या संभावनाएं हैं।
हाँ।
ऐसे बहुत सारे प्रश्न आपके मन में भी हैं, हमारे मन में भी हैं। और अगर आप जानना चाहते हैं तो हमसे जुड़ना जरूरी है।
हाँ।
क्यों अश्वनी?
बिल्कुल, क्योंकि भागीदारी आपकी और हमारी सभी की ज़रूरी है किसी भी योजना में। और आपको तो पता ही है, बहुत अच्छे से आप समझ रहे हैं, रोज़ाना कुछ ना कुछ ऐसे कार्य कर रहे हैं जो कि हमें अंतर्राष्ट्रीय मिलेट्स ऑफ द ईयर में बहुत प्रभावकारी बना रहे हैं।
जी, तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो हमें फ़ोन कीजिए दो तीन चार दो एक छः शून्य आठ, जो दिल्ली के बाहर से हमें फ़ोन करें, दिल्ली का एसटीडी कोड मिलाएं शून्य एक एक, फिर मिलाएं दो तीन चार दो एक छः शून्य आठ। और मैं आपको बताना चाहूँगी कि विशेषज्ञ जो आज हमारे साथ हैं, आप हैं डॉक्टर टीकम सिंह, प्रधान वैज्ञानिक, सस्य विज्ञान संभाग, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, पूसा, नई दिल्ली से। डॉक्टर टीकम, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद सभी किसान भाइयों को भी नमस्कार।
और किसान मित्रों, विषय से जुड़े अगर आपकी कोई भी जानकारी आप लेना चाहते हैं, कोई भी प्रश्न है तो फोन कॉल के साथ साथ आप व्हाट्सएप के माध्यम से भी हमसे जुड़ सकते हैं। Nine eight six eight eight six eight seven five three, ये जो हमारे नए श्रोता हैं वो इस नंबर को सेव कर लें और जो भी कुछ पूछना चाहते हैं श्री अन्न ज्वार के प्रसंस्करण के बारे में तो आप इस पर सीधे मैसेज कर सकते हैं, आपको सही जानकारी आपके मोबाइल के माध्यम से आप तक पहुंच जाएगी।
जी डॉक्टर साहब, हम शुरू करना चाहेंगे कि श्री अन्न ज्वार का मानव पोषण में क्या महत्व?
बिल्कुल, ज्वार एक श्री अन्न है और श्री अन्न जैसा कि हम सब जानते हैं, श्री अन्न पोषण से भरपूर होते हैं। इनके अंदर जो हमारे आहार में जो आवश्यक पोषक तत्व होते हैं वो प्रचुर मात्रा में होते हैं।
जी।
इसी तरह से ज्वार के अंदर भी बहुत ही अधिक मात्रा में फाइबर होता है, जो डाइटिक फाइबर होता है।
जी।
उसके बाद इसके अंदर फास्फोरस, पोटेशियम, जिंक और विटामिन बी ये प्रचुर मात्रा में होता है। जो किसान भाई और जो भी हमारे जो उपभोक्ता हैं, इसका हमारे आहार में अगर इसका उपयोग करते हैं तो उनके अंदर मधुमेह जैसी बीमारी, कैंसर जैसी भयानक बीमारी, मोटापे की दिक्कत और हड्डियों की जो समस्या है, क्योंकि कैल्शियम भी इसमें बहुत होता है, तो वो समस्याएं नहीं आती हैं।
जी। जी। जी।
तो हमारे जो नियमित जो आहार है उसमें हमें श्री अन्न ज्वार का समावेश करना चाहिए, जिससे हमारा स्वास्थ्य और शरीर हमारा स्वस्थ रहे।
जी डॉक्टर साहब, ये चर्चा निरंतर रहेगी। अभी एक श्रोता हमसे जुड़ रहे हैं, आइए जानते हैं।
हेलो।
हेलो।
हेलो जी, कार्यक्रम में स्वागत है आपका। अपना नाम बताएं और कहाँ से बात कर रहे हैं?
इसराफिल बोल रहे हैं जी।
जी, कहाँ से बात कर रहे हैं?
बिहार से।
जी, बिहार से। पूछिए, श्री अन्न के बारे में क्या जानकारी चाहते हैं आप?
जी अन्य के बारे में जानकारी चाहते हैं, किस, किस बीमारी को रुकावट करने वाला है जी ये खाने से?
अच्छा, तो आप सभी जो श्री अन्न है उनके बारे में जानकारी चाहते हैं या खाली ज्वार के बारे में पूछ रहे हैं?
ज्वार के बारे में भी।
जी जी डॉक्टर साहब, ये पूछ रहे हैं कि ज्वार खाने से कौन सी ऐसी बीमारियां हैं जिनकी रोकथाम होती है?
देखिए, जैसा अभी हमने महत्व में बताया कि ज्वार का अगर हमारे भोजन में नियमित हम समावेश करते हैं तो क्योंकि इसके अंदर फाइबर होता है, ये ग्लूटेन फ्री होता है, इसके कारण इसके जो खाने से हमारे को मोटापे की समस्या नहीं आती है, मधुमेह की दिक्कत नहीं आती है।
जी।
इसके अलावा जो हमारी हड्डियां हैं वो मजबूत बनती हैं और हृदयघात जो हार्ट अटैक की जो प्रॉब्लम होती है उसमें भी कमी आती है। एज सच ये किसी बीमारी की दवाई नहीं है, पर ये इसको खाने से ये
जी।
आप बचे रहते हैं।
बीमारियां कुछ समय के लिए इनसे बचा जा सकता है।
बचे रहते हैं। और जाहिर तौर पर अगर हमारा स्वास्थ्य ठीक रहता है तो कुछ इस तरह की बीमारियां हैं जो पास में फटकती भी नहीं है।
बिल्कुल।
जी, एक दूसरे श्रोता भी हमसे बात करना चाहते हैं।
हेलो जी नमस्कार, अपना नाम बताएं और कहाँ से बात कर रहे हैं?
नमस्कार। मैं लखनऊ से राजा बात कर रहा हूँ।
जी राजा, कैसे हैं आप?
जी मैं ठीक हूँ और आज का बहुत अच्छा आपने विषय रखा है मोटे अनाज के बारे में।
जी इसके लिए आपका शुक्रिया। जी क्या पूछना चाहते हैं आप आज?
मैं ये सर से जानना चाहता हूँ जैसे अपनी हम रोज़ाना ज़िंदगी में इसका आ, मतलब यूज़ करें इसको मतलब सेवन करेंगे तो इसका महत्व क्या रहेगा और हम लोगों को किस तरह ज़्यादा फ़ायदे साबित होगा।
जी राजा, कार्यक्रम में फ़ोन करने के लिए आपका शुक्रिया।
अभी इसी बात पे चर्चा हो रही थी, हमारा पिछले जो श्रोता थे उनका भी यही ऐसा ही क्वेश्चन था। तो हमें इसका जो अपने खाने में, आहार में नियमित उपयोग करना है, इसके लिए आपका जो आटा है उसमें 15 से 20 परसेंट आप ज्वार को मिक्स करके मल्टीग्रेन आटा जिसको बोलते हैं, मल्टीग्रेन आटा बना करके उपयोग में ला सकते हैं। और इसके उपयोग करने से जो भी चार पांच जो बीमारियां हैं, जिसमें मधुमेह है, कैंसर है और आपका हृदय का हृदय पक्षघात है, ये बीमारियां इनकी संभावना कम होती है।
जी डॉक्टर साहब। किसान मित्रों, आज का हमारा विषय श्री अन्न ज्वार का प्रसंस्करण और मानव पोषण, और जानकारी दे रहे हैं डॉक्टर टीकम सिंह। आप कार्यक्रम में बने रहिए, लौटते हैं एक छोटे से अंतराल के बाद।
अरे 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 क्या कर रहा है? इधर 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 हम बोल रहे हैं तेरे बीजू का।
उतला बोल रहा है?
हाँ, पक्षियों से तो हम खेत को बचा लेते हैं, पर इन घातक रसायनों से कैसे बचाएं?
मतलब?
देख बेटा, तू जो ये अंधाधुंध रसायन मिलाता है ना, मिट्टी की सेहत बिगड़ने लगी है। और जब माटी ही कमजोर पड़ जाएगी तो उपज कैसे सेहतमंद होगी? हाँ? अरे पहले ऐसा नहीं था, पूछना अपने बड़े बुजुर्गों से, कैसे फसल लहलहाती थी, शुद्धता झलकती थी। हाँ, माटी भी तंदुरुस्त और लोग भी। अरे अब पहली वाली बात कहाँ?
पर अब तो सब यही डाले हैं।
सब नहीं, आज भी लाखों जागरूक किसान परंपरागत विधि से फसल उगा रहे हैं, खर्चा कम और उपज की कीमत भी बेहतर पा रहे हैं।
सच है?
रे बेटे, एक्सपीरियंस से बता रहे हैं, धूप में बाल सफेद नहीं किए हैं। हाँ।
ठीक है भाई, मैं भी आज से जैविक खेती शुरू करूंगा।
माटी से प्रेम की परंपरा है परंपरागत खेती।
स्वागत है आप सबका एक बार फिर से किसान की बात कार्यक्रम में। चल रहा है हमारा कार्यक्रम श्री अन्न ज्वार का प्रसंस्करण और मानव पोषण में महत्व, और हमारे साथ हैं डॉक्टर टीकम सिंह, प्रधान वैज्ञानिक, सस्य विज्ञान संभाग, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, पूसा, नई दिल्ली से।
हाँ।
डॉक्टर साहब, आ, ये तो चर्चा हो गई कि मानव पोषण में हमने भी पूछा और हमारे श्रोताओं ने भी पूछा आपसे।
बिल्कुल बिल्कुल
अब हम जानना चाहते हैं कि प्रसंस्करण करने से क्या फायदा होता है श्री अन्न ज्वार का, और कैसे हम नई पीढ़ी को ये परंपरा सौंप सकते हैं, किस नए आवरण में, किस नई पैकेजिंग में, ताकि वो भी खुशी से इसे एक्सेप्ट करे और आगे बढ़ाए।
बिल्कुल।
आ, किसी भी चीज़ का जब हम प्रसंस्करण करते हैं तो जब प्रसंस्करण होने के बाद में जो उत्पाद बनता है उसमें मूल्य संवर्धन होता है।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो सीधी सी बात है, अगर प्रसंस्करण करके हम कोई नया प्रोडक्ट बनाएंगे, नया जो उत्पाद आएगा उसकी कीमत ज़्यादा होगी बाजार में
जी।
जी।
बजाय दाने के। तो प्रसंस्करण करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
इससे न केवल आमदनी बढ़ती है बल्कि जो रोजगार के जो साधन है वो भी होते हैं। और इसके लिए बहुत सारे स्टार्टअप इस गवर्नमेंट ने स्पॉन्सर किए हैं। करीब पाँच सौ पाँच सौ से ज़्यादा स्टार्टअप मिलेट्स में वर्क कर रहे हैं।
जी। हम्म हम्म। हाँ जी।
और ये प्रसंस्करण से रिलेटेड ही है सारे जो स्टार्टअप हैं, जिसमें कई हमारे युवा किसानों के यूथ है और
हम्म हम्म।
जी।
दूसरे भी हैं जो इस प्रोसेस को आगे बढ़ा रहे हैं। तो निश्चित रूप से जो 2018 से जो नेशनल मिलेट वर्ष मनाना शुरू किया है और अभी हम अंतर्राष्ट्रीय मिलेट ईयर मना रहे हैं, तो ये दोनों जो इवेंट हैं कहीं ना कहीं बहुत इसमें उत्साह लाएंगे और और भी ज़्यादा इसमें स्टार्टअप आएंगे, यूथ हमारा इसकी तरफ आकर्षित होगा और मिलेट्स का जो है आने वाले समय में एक बहुत बड़ी जो प्रोसेसिंग इंडस्ट्री जिसे हम कहते हैं वो स्थापित होने वाली है, ऐसा अनुमान है।
हम्म हम्म। जी जी। यही हमारी कामना है और यही सरकार का निरंतर प्रयास है।
बिल्कुल
ये बिल्कुल बात ठीक है। अगर कोई प्रोसेसिंग के क्षेत्र में आना चाहता है तो उसके लिए पहला कदम होना क्या चाहिए किसी भी युवा के लिए या कोई भी आना चाहता है, महिला पुरुष कोई भी?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
जब भी प्रसंस्करण एक जो है तकनीकी है, इसके लिए ज्ञान की बहुत जरूरत है और इसके लिए जो भी यूथ हमारा युवा वर्ग इसमें आना चाहता है
जी।
जी।
उसको ट्रेनिंग की, प्रशिक्षण की बहुत जरूरत है। तो जिस प्रोडक्ट में वो ट्रेनिंग लेना चाहता है और विशेषकर विभिन्न प्रकार के इससे प्रोडक्ट बनते हैं तो उनकी वो ट्रेनिंग लेकर के, प्रशिक्षण लेकर के और अपना नया उद्योग, छोटा उद्योग इकाई खोल सकते हैं, स्टार्टअप खोल सकते हैं और बना सकते हैं। तो इसकी ट्रेनिंग के लिए क्या हमारे जो युवा हैं वो हर जिले में है कृषि विज्ञान केंद्र हैं और केंद्रीय फूड तकनीकी संस्थान के भी संस्थाएं हैं, वो भी इस पे प्रशिक्षण देती हैं।
जी। जी।
तो वो उनसे कहीं से भी प्रशिक्षण लेकर के और अपना छोटा उद्योग।
शिक्षण पे हम कुछ जानकारी और भी चाहेंगे डॉक्टर साहब। एक श्रोता हमसे जुड़ रहे हैं, पहले उनकी बात।
बिल्कुल।
हेलो।
हेलो,
जी, कार्यक्रम में स्वागत है। अपना नाम बताएं और कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैं नीरज बात कर रहा हूँ दिल्ली से।
जी पूछिए, क्या पूछना चाहते हैं?
ये जैसे मोटे अनाज की जो वस्तुएं बनेंगी और हम उनका व्यवसाय मतलब अपना रोजगार करना चाहें तो इसके लिए कुछ प्रकाश इस, इस विषय पर डलाएं कि हम इस, इसका किस तरह से अपना बिजनेस या रोजगार कर सकते हैं।
कॉल करने के लिए आपका शुक्रिया। डॉक्टर साहब यही पूछ रहे हैं कि जो प्रशिक्षण होगा उसके बाद जो उत्पाद है उनसे कैसे फ़ायदा इनको मिल सकता
हाँ बिल्कुल, प्रशिक्षण लेने के बाद में जो भी हमारे जो उत्पाद होंगे आप उनको आ, किसी भी रिटेलर से, दुकान वाले से, उससे भी आप अपना लोगो लगा करके, और किसान जो है ना, भारत सरकार ने भी एफपीओ बनाने का जो उद्देश्य दिया है, है उसका भी मीनिंग यही है कि आ, किसान आपस में समूह बना करके और प्रशिक्षण लेकर के और इस प्रोसेस को आगे बढ़ा सकते हैं।
जी। यानी कि एफपीओ के माध्यम से जुड़ना बहुत ही लाभकारी रहता है।
हाँ, बहुत बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा डॉक्टर साहब, हम आपसे जानना चाहेंगे कि जो प्रशिक्षण है उसकी समय अवधि कितनी रहती है अमूमन तौर पर?
ये जैसे मैंने बताया कि मिलेट्स में कई प्रकार के प्रोडक्ट, आजकल मिलेट से हर प्रकार का प्रोडक्ट बनाया जा सकता है।
जी।
तो जितना आप नंबर ऑफ प्रोडक्ट का ज्यादा प्रोडक्ट होंगे तो उतनी ड्यूरेशन होगी। सो एक वीक से लेकर के इसकी तीन महीने तक, छह महीने तक भी ट्रेनिंग होती है।
उतनी हो सकती है।
हम्म।
और डॉक्टर साहब, अब हमसे ये भी जानना चाहेंगे कि ज्वार की अगर ख़ास तौर पर बात करें तो ऐसे कौन से उत्पाद हैं जिनसे कि हमारे किसान मित्र फ़ायदा ले सकते
देखिए, ज्वार भारत में हमारे महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, इन राज्यों में सबसे ज्यादा उगाई जाती है और किसान भाई इसका उपयोग चपाती के रूप में करते हैं, रोटी के रूप में इसका उपयोग करते हैं।
जी।
तो सबसे जो प्रसंस्कृत जो प्रोडक्ट है वो है आटा। इजीली सभी लोग बना सकते हैं आसानी से। जो भी मल्टीग्रेन ग्राइंडर मशीन होती है, आटा चक्की होती है, छोटी भी आती है, तो उससे आटा बना सकते हैं, दलिया बना सकते हैं, इसका खिचड़ी में उपयोग कर सकते हैं।
जी।
और इसके अलावा जो भी मार्केट में हम आज देखते हैं, पास्ता है, सिमैया है, इडली है, डोसा है, है नमकीन है, इसका पफ बहुत अच्छा बनता है।
जी।
तो ये सारे जो प्रोडक्ट हैं ये इनसे ज्वार से बनाए जा सकते हैं और वो खाने में किसी भी लिहाज से कम नहीं है।
जी, कम नहीं है,
न्यूट्रिशनल में तो बेहतर है ही, पर जो हमारे जो अभी बाजार में जो मिलते हैं उसके मैदा के, उनसे तो न्यूट्रिशनली बहुत ही अच्छे हैं।
यानी कि भरपेट खाइए और वजन भी घटाइए।
बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> तो जी, एक हमसे जुड़ रहे हैं श्रोता, हम उनकी बात सुनते हैं।
हाँ,
हेलो, किसान की बात कार्यक्रम में आपका स्वागत है।
जी नमस्ते।
जी नमस्कार, अपना नाम बताएं और कहाँ से बात कर रहे हैं?
प्रियम हूँ, ऋषिकेश से बोल रही हूँ।
जी प्रिया।
तो मेरे सवाल ये है कि अगर हम ज्वार से बनाया हुआ कोई पैकेज प्रोडक्ट खा रहे हैं तो उसमें प्रिजर्वेटिव तो होते ही होंगे।
जी।
अब लिखने के तौर पे अगर स्वीट प्रोडक्ट हो तो उसमें भी लिखते हैं ग्लूटेन फ्री है, तो इसके लिए मतलब वो जो स्वीट प्रोडक्ट्स ज्वार से बनते हैं वो कितना ग्लूटेन फ्री होती है और ये प्रिजर्वेटिव उसमें असर होता है कि नहीं जो पैकेज प्रोडक्ट्स होता है, इसके बारे में अगर डॉक्टर साहब कुछ बताएं तो।
जी।
बहुत अच्छा सवाल है। देखिए, ज्वार का जो मैंने बताया सबसे जो बेहतर प्रोडक्ट, फर्स्ट प्रोडक्ट है वो है आटा।
जी।
और इसके दूसरे जो उत्पाद हैं उनके अंदर प्रिजर्वेटिव ज्यादा यूज नहीं होता है, प्रिजर्वेटिव बिल्कुल भी यूज नहीं होता।
हाँ हाँ।
इसका आटा एक बार रोस्ट करके इसका अगर आटा बनाया जाए तो छह से आठ महीने तक वो सुरक्षित रख सकते हैं, घर में यूज ले सकते। तो जो सिमैया है या आपके पास्ता है या नमकीन है, कोई उसमें प्रिजर्वेटिव का यूज नहीं है।
जी।
आजकल डॉक्टर साहब एक ग्लूटन के बारे में लोग बहुत अवेयर हो रहे हैं, सचेत हैं और बड़े सारे लोगों में ग्लूटन एलर्जी भी पाई जाती है, लोग उससे परेशान भी हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
तो क्या ये एक अच्छा विकल्प है ऐसे लोगों के लिए?
बिल्कुल। जितने भी अपने जितने भी सारे मिलेट्स हैं, दे आर ग्लूटेन फ्री, उनके अंदर ग्लूटेन नहीं पाया जाता है।
हाँ हाँ हाँ।
ग्लूटिन जो होता है ये वीट फ्लोर में जो गेहूं का आटा है उसके अंदर होता है। हमारे मिलेट्स में ग्लूटिन नहीं होने की वजह से ज्वार में और इसमें मिलेट्स में, इसीलिए इनका जो महत्व है वो और ज्यादा बढ़ जाता है। जो जो भी ये जो एलर्जी प्रॉब्लम बताए आप, मोटापे की समस्या, आपका ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी, इसका जो ग्लूटेन इंडेक्स है वो भी कम होता है, तो इस वजह से ये पोषण से भरपूर माने जाते हैं।
हाँ, होता है जी, पोषण तो हम सबके लिए तो है ही, तो डॉक्टर साहब क्या पर्यावरण के लिए भी इतना ही ये पौष्टिक है?
बिल्कुल, जितने भी हमारे मिलेट्स हैं, खासकर ज्वार है, बाजरा है, रागी है, ये मिलेट्स पर्यावरण के लिए इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये सभी मिलेट्स इतनी मतलब कठिन जलवायु, जो हम कहते हैं ना कठिन, जहाँ अधिक तापमान हो, अधिक वर्षा हो या कम वर्षा हो,
हाँ।
जी।
मतलब हार्श जो क्लाइमेट होती है उसके अंदर इनको आसानी से उगा सकते हैं। और इसके अलावा इनके अंदर जो आदान के रूप में हम फर्टिलाइजर्स देते हैं, इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड जो काम में लेते हैं, उनका बहुत कम उपयोग होता है, जिससे हमारा जो पर्यावरण है वो ग्रीन रहता है।
जी।
तो इनका पर्यावरण सुधारने में भी बहुत बड़ा महत्व है।
जी डॉक्टर साहब, एक श्रोता हमसे जुड़ रहे हैं।
बिल्कुल।
हेलो,
मैं सर राजेंद्र बोल रहा बुंदेलखंड से।
जी राजन जी, क्या जानकारी चाहते हैं आप श्री अन्न के बारे
मैं ये चाहता हूँ कि अगर ज्वार के आटे में गेहूं का आटा मिला के यूज किया जाए तो कोई साइड इफेक्ट तो नहीं होगा पेट संबंधी?
में? जी
बिल्कुल नहीं होगा। पहले आप जो है ना ज्वार को थोड़ा सा हल्का रोस्ट करेंगे, गर्म करेंगे, उसके बाद में गेहूं के आटे में आप जैसे दस किलो अगर गेहूं का आटा बना रहे हैं तो दस किलो में आठ किलो गेहूं और दो किलो आपको ज्वार का दाना मिला करके और फिर उसका पीसना है, तो उससे उसको खाने से किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी।
जी बिल्कुल सही बात है। देखिए पहले भी तो डॉक्टर साहब ये सत अनाज जो खाते थे, है ना, हमारे बुजुर्ग हमेशा ही सात अनाज मिलाकर खाने की भी परंपरा थी, तो उसमें भी ये एक जब था अनाज।
बिल्कुल बिल्कुल हम्म बिल्कुल।
जी
बिल्कुल। और किसान मित्रों, अब यहाँ पे एक ज़रूरी बात आ जाती है, क्योंकि देखिए हमारा जो वातावरण है वो बदल रहा है, हमारा खान पान का जो तरीका है वो भी बदल रहा है। तो बेहतर ये होता है कि जब भी हम कोई नया आहार शुरू करते हैं तो डाइटिशियन होते हैं, आप उनसे परामर्श ले सकते हैं, क्योंकि हम सबका शरीर है ना वो अलग अलग है, उसका हमारे स्वास्थ्य पर बहुत अलग तरीके से हर खाने पीने का असर पड़ता है। तो ज़रूरी ये है कि आप सही जो परामर्श है वो डॉक्टर से लें। ऐसा नहीं है कि आज ग्लूटेन फ्री के लिए आप एक किलो जो मिलेट्स है वो दो
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ बिल्कुल।
दिन में ही कंज्यूम करें, तो इससे थोड़ा सा नुकसान हो सकता है। तो ज़रूरी है व्यापार के साथ साथ अपनी सेहत का भी ध्यान रखें। और किसान मित्रों, आज का विषय है हमारा श्री अन्न ज्वार का प्रसंस्करण। इस बारे में हम जानकारी ले रहे हैं डॉक्टर टीकम सिंह जी से। आप बने रहिए कार्यक्रम में, लौटते हैं एक और छोटे से अंतराल के बाद।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना।
मिलेगा पेंशन का सहारा, कृषक ना होगा बेसहारा, जुड़ेगा खुशियों से नाता, कटेगा सुख से बुढ़ापा, सुरक्षित होगा अन्नदाता, सुरक्षित होगा अन्नदाता।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना से लघु सीमांत किसानों का भविष्य होगा सुरक्षित।
और 60 वर्ष की आयु से तीन हजार रूपए मासिक पेंशन होगी सुनिश्चित।
पचपन रुपए से दो सौ रुपए की मासिक किश्त देकर प्रवेश कर सकते हैं 18 से 40 वर्ष तक के किसान।
इस अंशदायक योजना में सरकार देगी बराबर का योगदान।
सभी किसान भाई बहन इस योजना के लाभ के लिए जन सेवा केंद्र में जाएं।
और अपना निशुल्क नामांकन कराएं।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना अन्नदाता के परिश्रम को संबल, पेंशन से सुरक्षित उनका कर। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी।
स्वागत है एक बार फिर से आपका किसान की बात और ज्वार के प्रसंस्करण के बारे में बातचीत चल रही है और एक श्रोता हमसे जुड़ रहे हैं, आइए जानते हैं।
हेलो, हाँ जी नमस्कार।
हाँ, नमस्कार डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब ये रामपाल पंडित जी सुरैती गांव है झज्जर के पास हरियाणा से बोल रहा हूँ जी मैं।
जी रामपाल जी, कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या पूछना चाहते हैं आप डॉक्टर साहब से?
डॉक्टर साहब मैं देख रहा हूँ मेरे इलाके में मिलेट बहुत ही काफी उत्पादन होता है जैसे बाजरा ज्वार का बहुत ही काफी उत्पादन होता है।
जी।
तो पहले इसकी कोई भी कदर नहीं थी लेकिन आजकल मैं देखता हूँ सरकार ने महत्व दिया है तो इसके प्रोसेसिंग के लिए पूछ रहा था कोई खास बात समझ में नहीं आती हुई जैसे कोई इसके जैसे ये चाउमीन वगैरह बिस्कुट वगैरह बनाना चाहे तो कोई मशीन या प्रशिक्षण ऐसी कोई संस्थान हो आपके पास?
जी जी रामपाल जी, देखिए आज का कार्यक्रम का हमारा विषय यही है और हो सकता है शायद आप देर से जुड़े हैं। हम शुरुआत से ही जो मिलेट्स हैं उनके प्रसंस्करण के बारे में जानकारी अपने किसान मित्रों को दे रहे हैं और आपने फिर से कॉल किया पूछ रहे हैं, तो हम डॉक्टर साहब एक बार फिर चाहेंगे कि आप प्रसंस्करण के बारे में दोबारा से हमारे
बिल्कुल बिल्कुल
हाँ
किसान मित्रों को जानकारी
बिल्कुल।
कोई मशीन कोई कोई
दें।
हरियाणा राजस्थान में तो
मशीन या इसका ट्रेनिंग वगैरह ट्रेनिंग वगैरह ऐसी जगह हो भी जहाँ किसान जाके संपर्क करे मशीन खरीद ले अपनी ट्रेनिंग ले ले और इसकी प्रोसेसिंग कर सके हम।
जी। जी जी रामपाल जी, कार्यक्रम में कॉल करने के लिए आपका धन्यवाद।
ऐसा है कि आपको प्रशिक्षण लेना पड़ेगा इसकी प्रसंस्करण के लिए। तो जैसा हमने पहले भी बताया कि हमारे हर जिले में कृषि विज्ञान केंद्र हैं, आप आपके नज़दीकी कृषि विज्ञान केंद्र में जाकर के प्रशिक्षण लें और वहां से जो भी आप बिस्किट बनाना चाहते हैं या आपके पेस्ता बनाना चाहते हैं या और भी कई उत्पाद इसके बनते हैं, उसके बारे में आप प्रशिक्षण ले सकते हैं और वो आपको बता भी सकते हैं मशीन कहाँ से उपयुक्त होगी, तो वो भी आप वहां से ले सकते हैं।
जी।
जी बिल्कुल सही बात है। जैसा कि इन्होंने कहा कि अब हम देख रहे हैं कि आसपास ये मोटे अनाज की मांग बड़ी हो रही है और वो भी चाहते यही है सरकार के प्रयासों का सुफल जो देखने को हमें मिल रहा है।
बिल्कुल
और यही वजह है जो पीछे अभी न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित किए गए एमएसपी, उसमें भी ज्वार का लगभग दो सौ पैंतीस रुपये प्रति क्विंटल पहले की अपेक्षा ज्यादा उनका न्यूनतम मूल्य स्थापित किया गया है, घोषित किया गया है।
जी। बिल्कुल।
जी डॉक्टर साहब, अब हम जैसा कि अवेयरनेस बढ़ रही है, लोग इसमें आना चाहते हैं, इसे रोजगार की तरह, और रोजगार हो तो फिर व्यवसाय हो तो ज्ञान आधारित हो, पूरी जानकारी के साथ हो।
बिल्कुल।
हम ये भी जानना चाहते हैं, फायदे तो बहुत हैं, क्या कुछ ऐसे नुकसान भी हैं जिनसे बचा जाए और सावधानी पूर्वक बेहतर उपयोग किया जाए इसका?
देखिए, मिलेट्स के अंदर और खासकर ज्वार की भी जब हम बात करते हैं तो इनके अंदर कुछ हानिकारक तत्व होते हैं जो हमारे स्वास्थ्य पे विपरीत असर डालते हैं, जिनके अंदर है टेनिन है, फाइटिक एसिड है,
हम्म हम्म।
जी।
ये ऐसे पोषक एंटी पोषक तत्व हैं जो हम बात करते हैं कि मिलेट के अंदर आयरन बहुत है, जिंक बहुत है, उसकी उपलब्धता हमारे शरीर को बराबर नहीं होती है।
हम्म हम्म। जी।
जी।
जो टेनिन है या आपका फाइटिक एसिड है, इनको दूर करने के लिए ही बेसिकली हम मिलेट्स का प्रसंस्करण करते हैं।
जी।
तो उनका प्रसंस्करण करने का कोई बहुत बड़ी ज़्यादा तकनीक ऐसी नहीं है, सिंपल तकनीक है।
हम्म हम्म हम्म।
किसान भाई कोई भी अपने घर में कर सकता है। जो भी मिलेट्स हैं इनको आप कुछ समय तक पानी में भिगो के रखें, फिर सुखा के फिर इसको आप उपयोग में ला सकते हैं। इसी तरह से कुछ जर्मिनेट करके भी इनको खाने से भी वो जो भी हानिकारक तत्व हैं वो सब चले जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
और जैसा मैंने बताया कि आटा अगर हम बना रहे हैं तो अगर हल्का सा इनको रोस्ट कर लेते हैं तो वो जो फाइटिक एसिड और टेनिन जो तत्व हैं वो नष्ट हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह से अगर हम प्रोसेस करते हैं तो इनको खाने से रेगुलर खाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी।
जैसे कि कृषि विज्ञान केंद्र तो है ही प्रशिक्षण के लिए, और क्या जैसे मान लीजिए एक जिले में या एक राज्य में क्या ऐसे संस्थान कुछ हैं जहां पर आ, जाकर लोग ये इसके बारे में जो भी जानकारी उनको चाहिए वो ले सकें और आगे बढ़ सकें?
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आज गवर्नमेंट ने देखा है कि करीब 500 से ज़्यादा स्टार्टअप चालू हो गए हैं और करीब 250 और आने वाले हैं।
हम्म हम्म हम्म।
खासकर इस मिलेट्स में जो भी स्टार्टअप हैं, एनजीओज हैं, दे आर आल्सो वो भी मतलब एनजीओज हैं और स्टार्टअप हैं, वो भी कई प्रकार के किसान भाई हैं या महिलाएं हैं, यूथ है, उनके लिए प्रशिक्षण प्रोवाइड करा रहे हैं।
हम्म हम्म।
जहां भी जिनके पास में, जिनके संपर्क में हैं, वो उनसे आप प्रशिक्षण लेकर के ले सकते हैं और अपनी इकाई खुद अपनी खोल सकते हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल सही बात है। अगर आपको आर्थिक सहायता भी मिल जाए, तकनीकी सहायता, मार्गदर्शन भी मिल जाए, तो ये बहुत मतलब एक तरह से एक अवसर है आपके पास।
बिल्कुल बिल्कुल
अगर आप इसे मतलब आगे बढ़ना चाहते हैं तो ये ज़रूरी है कि इसका लाभ उठाएं। क्यों अश्वनी?
बिल्कुल, और देखिए सरकार का भी यही प्रयास रहता है ना कि जितनी भी योजनाएं चली हैं वो सीधे तौर पर हमारे किसान मित्रों तक पहुंचे।
हम्म हम्म।
और अभी देखिए झज्जर से भी हमारे कॉलर थे, उन्होंने भी हमें अपने अनुभव साझा किया कि पहले तो बहुत कम जो श्री अन्न का उत्पादन था उनके क्षेत्र में था, लेकिन अब व्यापक तौर पर बढ़ गया है।
हम्म। हम्म।
तो ये बहुत अच्छी बात है और इसी से पता चलता है कि सरकार के साथ साथ जो हम भी प्रयास कर रहे हैं उस
बिल्कुल
हम्म।
उद्देश्य में हम काफी हद तक सफल हो रहे हैं। नीलम।
बिल्कुल, जो हमारी स्वस्थ और समृद्ध परंपराएं हैं हमें उन्हें आगे ही लेके जाना है। और वैसे भी कहते हैं कि परिस्थितियां चाहे कितनी हो विषम, परिस्थितियां चाहे हो कितनी विषम, खिले हर दम, पर्यावरण और हम सब के लिए भी फायदेमंद है तो क्या है, मोटे अनाज।
हाँ। मोटे अनाज।
मोटे अनाज, बिल्कुल।
बहुत खूब, बहुत खूब।
जी।
ये कितनी खूबसूरत जो पंक्ति आपने करी, इसके मायने कितने गहरे हैं। और डॉक्टर साहब, अब घड़ी की सुइयाँ कह रही हैं कि हमारा कार्यक्रम जो है ना अपने अंतिम पड़ाव पर है, तो चलते चलते आप हमारे किसान मित्रों को क्या सलाह देना चाहेंगे कि जो श्री अन्न ज्वार का प्रसंस्करण है और मानव पोषण में जो उनके ऊपर प्रभाव पड़ रहा है वो किस तरह से फायदेमंद हो या किस तरह से वो इसका व्यवसाय भी शुरू कर सकते हैं? तो एक छो, एक छोटा सा वक्तव्य आपका।
बिल्कुल। आ, बिल्कुल हम इसी पे चर्चा कर रहे हैं। तो जैसा कि पूर्व में बताया कि अगर हम ज्वार को इस पे मुख्य रूप से इसका हम प्रसंस्करण करते हैं और प्रसंस्करण के साथ साथ इसका हम अपने आहार में भी अगर इसका समावेश करते हैं तो जो जो ज्वार के और मिलेट्स के जो फायदे हैं पोषण में हमारे, जिसके अंदर हमने बताया कैल्शियम है, फास्फोरस है, पोटेशियम है, सोडियम है, जस्ता है, इन
जी।
हम्म हम्म।
सभी जो पोषक तत्व हैं इनकी मात्रा भरपूर होती है और ये हमारे जो शरीर को स्वस्थ रखने में बहुत आवश्यक है। तो इनको किसान भाई अपने नियमित आहार है उसमें इनका उपयोग बढ़ाएं, यही मेरी सलाह है।
जी, यानी कि उगाएं भी भरपूर और उसका उपयोग भी भरपूर करें।
इतनी बेहतर जानकारी देने के लिए डॉक्टर टीकम सिंह जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और किसान मित्रों, अब आपसे भी हम विदा लेते हैं। किसान की बात कार्यक्रम सुनने वाले हमारे सभी किसान मित्रों को नमस्कार।
जी। नमस्कार।
नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।